अब रुख कांग्राजिले का सूचनाव प्रसारन मंत्री अनुराग सिंग ठाकुर ने कहा कि अगले वर्ष होने वाले लोकसभाचुनाव में भाजपा बहितर प्रदर्शन करेगी और विधानसभाचुनाव के दौरान रही कम्यों को दूर किया जाएगा कांग्राजिला के जस्वाप रागपुर क्षेतर के मोईन में आज भाजपा कारकरताओं के साथ एक बैठक में उन्होंने कहा कि वे हमेरपुर संसद एक शेतर के तहट आने वाले विधानसभाचुनाव के दौर किया जाएगा आगे काम कर रहे ताकि आने वाले चुरावव में और अच्छा कर सके और जन्ता ने देखी लिया कि जिन जूटे वाइदों के चलते जन्ता गुम्रा हो गई थी अब कॉंग्रेस उससे दूर भागती नजर आ रहे जिम्मेदारी लेता हूं कई कारेकरता के रूप में भी और अगर किसी को लगता है मेरे कारण हुआ है तो निश्य तोर पर मैं यहां का नेता हूं मेरे यहां पर अगर कमी रही है तो इसमें क्या है हम हर चुनाव को बड़ी ताकत के साथ लड़ते हैं जम्मेदारी के साथ लड़ते हैं और आगे भी बड़ी ताकत के साथ लड़ करने का आरोप लगाया उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस सरकार ने अभी तक महिलाओं को बंद्रा सो रुपए नहीं दिये हैं और अन्य गारंटियों के नाम पर भी कुछ नहीं किया गया है केंद्रिया मंतुरी ने कहा कि बड़ी संख्या में मुक्य संसद ये सचेव नियुक्त क कॉंग्रेस सरकार ने प्रदेश पर आर्थिक बोज बढ़ाया है रुपे महिला के खाते में तो आई नहीं लेकिन पंद्रा सो क्रोड का करजा जरूर प्रदेश में चड़ा दिया ओपियस का कुछ मिला तो है नहीं लेकिन रोज का 30 क्रोड करजा जरूर लेना शुरू कर दिया ये दिखता है कि ये सरकार बनाने की इनकी कभी सोच ही नहीं तो बड़े बड़े वाइदे करके किवल जनता को गुम्रा करे थे आएंगे तो देखेंगे प्लैनिंग कभी नहीं और अब जब से आएं तब से देखी रहे हैं और जनता इनके मूँ की और देख रही है कि कब यह अपने वाइदे पर देखें